वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूंगी, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर ले और बेल के आइकॉन को प्रेस कर ले ताकि हम जब भी कोई नया वीडियो डाले उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप सबसे पहले हमारे वीडियो देख पाओ। स्मार्टफोन मैन्युफैक्चरिंग कंपनी नोकिया ने भारतीय ग्राहकों को ध्यान में रखते हुए अपने latest budget segment G42 5G smartphone को लॉन्च कर दिया है। लॉन्चिंग से पहले ही कंपनी ने इस स्मार्टफोन के कुछ फाइटर्स और स्पेक्स के बारे में जानकारी दे दी थी, लेकिन अब कंपनी ने इसके कीमत से भी पर्दा उठा दिया है। Nokia G42 5G display. अगर आप इस स्मार्टफोन को खरीदने का प्लान कर रहे हैं तो पहले इसके स्पेस शीट पर एक नजर डाल लें। इस स्मार्टफोन में आपको 6.56 इंच का एक बड़ा डिस्प्ले मिल जाता है। यह display 90 hertz fast refresh rate को सपोर्ट करता है और 560 निट्स की पार्क ब्राइटनेस के साथ आता है। डिस्प्ले की प्रोटेक्शन के लिए कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 का इस्तेमाल किया गया है। Nokia G42 5G processor and storage. Chipset और स्टोरेज की बात करें तो Nokia G42 5G में एक octa core Qualcomm Snapdragon 480 plus chipset का इस्तेमाल किया है। इसके साथ ही स्मार्टफोन में सिक्स जीबी रैम और अतिरिक्त five GB virtual RAM feature का भी सपोर्ट है। स्मार्टफोन में 128 जीबी का बिल्ट इन स्टोरेज है, जिसे माइक्रो एसडी कार्ड का इस्तेमाल कर 1 टीबी तक बढ़ाया जा सकता है। Nokia G42 5G camera and battery. Photography lovers को बता दें, कंपनी ने इस स्मार्टफोन के रियर में ट्रिपल कैमरा सेटअप दिया है। इसका प्राइमरी कैमरा 50 एमपी का, डेप्थ सेंसर 2 एमपी का और मैक्रो लेंस 2 एमपी का है। सेल्फी और वीडियो कॉलिंग के लिए इसके फ्रंट में 8 एमपी का शूटर दिया है। कंपनी ने इस स्मार्टफोन में 5000 mAh की बैटरी दी है और इसके साथ ही 20W फास्ट चार्जिंग टेक्नोलॉजी का भी सपोर्ट दिया है। Nokia G42 5G price and sale. Company ने इस स्मार्टफोन को 12,599 रुपये की कीमत पर लॉन्च किया है। वहीं आप अगर चाहें तो इस स्मार्टफोन को आगामी 15 सितंबर से खरीद सकते हैं। इसकी सेल दोपहर 12 बजे से शुरू की जाएगी।